आह, ये सच में अजीब था। अपॉइंटमेंट्स तय करना सच में एक महत्वपूर्ण काम है जिसकी अपेक्षा हमसे की जाती है। मैं आपको बताऊँगी कैसे। आइए मेरे साथ।
इस सत्र के पूरा हो जाने पर आप अपॉइंटमेंट्स तय कर पाएँगे।
Good morning, Mahak skin clinic. मैं कविता आपकी क्या मदद कर सकती हूँ?
मैं रासायनिक पीलिंग के लिए आना चाहती हूँ।
मैम, क्या ये आपका पहला सत्र है या आपने ये प्रक्रिया पहले भी की है?
नहीं, ये पहली बार होगा।
ठीक है मैम, तब तो मुझे आपका अपॉइंटमेंट हमारी वरिष्ठ विशेषज्ञ से तय करना होगा। वो ही आपके लिए ज़रूरी प्रक्रिया का निर्णय लेंगी। और उपचार में आपको लगभग डेढ़ घंटे लगेंगे। अ, मैं आपके लिए कब का अपॉइंटमेंट तय करूँ मैम?
आज बारह बजे?
ठीक है मैम, ये ठीक रहेगा। क्या मैं आपका नाम और संपर्क नंबर जान सकती हूँ? ठीक है मैम, हम आपसे बारह बजे मिलते हैं। महक स्किन क्लिनिक में कॉल करने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Good morning sir.
good morning. बढ़िया स्वागत कक्ष है।
धन्यवाद सर। मैं आपकी क्या सहायता कर सकती हूँ?
अ, मेरा नाम कुमार है। मैं आज चेहरे की मसाज करवाना चाहता हूँ।
ज़रूर सर। सर, कृपया इस फॉर्म को भरिए। हम आपकी त्वचा की प्रकृति जानना चाहते हैं।
ओके। कितना शुल्क लगेगा?
सर, ये रही शुल्क सूची।
हम्म, और इसमें समय कितना लगेगा?
आ, इसमें डेढ़ घंटा लगता है sir. Good morning, Mahak skin clinic. मैं कविता आपकी क्या मदद कर सकती हूँ?
हेलो कविता, मैं अरुण मेहता हूँ। मुझे अपने दूसरे माइक्रोडर्माब्रेशन के लिए आना है। क्या मैं आज एक बजे आ सकता हूँ?
सर, उस समय हमारी पहले से ही एक प्रक्रिया निर्धारित है। क्या दो बजे का समय उचित रहेगा?
ठीक है, तो मिलते हैं।
ज़रूर सर, मिलते हैं। धन्यवाद सर। चलिए मैं आपको चेंजिंग रूम की तरफ ले जाऊँ। गुड मॉर्निंग, मैं स्किन क्लिनिक। मैं कविता आपकी क्या मदद कर सकती हूँ?
हाय, मेरा नाम रितु है। मैं लेज़र हेयर रिमूवल करवाना चाहती हूँ।
मैम, किस भाग के लिए आप लेज़र करवाना चाहती हैं? शरीर के लिए या चेहरे के लिए?
मुझे अपने ऊपरी होंठ के ऊपर लेज़र हेयर रिमूवल करवाना है। क्या मुझे शुल्क बता सकते हैं? क्या कोई पैकेज उपलब्ध है?
आ, मैम, शुल्क उपचार की जगह और ज़रूरी सत्रों के मुताबिक अलग अलग होता है। मैं सुझाव दूँगी कि आप हमारे क्लिनिक में आइए, जिससे हम आपको एक अनुमान बता सकें। आ, क्या चार बजे ठीक रहेगा?
ठीक है, मैं आ जाऊँगी।
मैम, क्या मैं आपका नाम और कॉन्टैक्ट नंबर जान सकती हूँ? धन्यवाद रितु मैम, चार बजे मिलते हैं।
तो दोस्तों, दिन बुक हो चुका है, पर क्या आपने ध्यान दिया कि ये अलग अलग ग्राहकों के साथ निर्धारित है? कुछ ग्राहक स्वयं आए, कुछ ने फ़ोन किया। मैं फ़ोन पर पहली बार आने वाले और दोबारा आने वाले ग्राहकों का अपॉइंटमेंट तय करती हूँ। अब मुझे मिस्टर कुमार के मसाज के लिए तैयार होना है। तब तक आप सब विभिन्न प्रकार के ग्राहकों के अपॉइंटमेंट तय करने की चरणबद्ध प्रक्रिया देख सकते हैं। बाद में मिलते हैं।
ग्राहक का अभिवादन कीजिए। ग्राहक को स्वयं का और क्लिनिक का परिचय दीजिए। चरण दो, ग्राहक से पूछिए कि क्या वो पहली बार आ रहे हैं या यहाँ दोबारा आए हैं। चरण तीन, यदि ग्राहक पहली बार फ़ोन कर रहे हैं या मिलने आए हैं तो उन्हें आवश्यक जानकारी दीजिए, जैसे क्लिनिक में प्रक्रिया के लिए लगने वाला समय और प्रक्रिया का शुल्क। चरण चार, अपॉइंटमेंट तय कीजिए। चरण पाँच, ग्राहक का नाम और फ़ोन नंबर लिखिए। चरण छह, ग्राहक को धन्यवाद करके फ़ोन बंद कीजिए।